400 करोड़ रुपए जी ट्वेंटी के बैठक में गए और लेकर के आए नेक्स्ट डे आ गए। नीतीश जी और मोदी जी में एक सिमिलरिटी है, जिस पिच पे जब वो जाते हैं one election one nation one election की बात वो शुरू से कह, करते रहे हैं। और कई मौकों पे दिखता है कि नीतीश जी की politics उधर शिफ्ट होना चाहती है बस, लेकिन एक महत्वाकांक्षा, और लालू यादव इस मौके को समझ रहे हैं, इसलिए वो nitish kumar को वो मर्जी सारा कह रहे हैं कि कोई बात नहीं, दीनदयाल उपाध्याय के फंक्शन में जाना है चले जाओ तेजस्वी, लेकिन मना मत करो किसी चीज के लिए, जो बोले बोले वो दिन है तो दिन बोल दो, रात है तो रात बोलो, अभी मौका ये ठीक नहीं है। और आप देखेंगे एक और चीज, प्रधानमंत्री के प्रति nitish kumar जी का पिछले चार दिनों पांच दिनों से एकदम से इवन उनकी पार्टी मेंबर पीएम को टारगेट नहीं कर रहे हैं।
राजस्थान की चुनाव की कमान श्री नरेंद्र मोदी के हाथ।
एक ही बात हुई सर, एक ही, मैं, मैंने वही कहा कि जैसे मोदी जी ने वहां पिक किया तो वहां भी ये भी पिक किया।
नहीं, अ- अ- अमित शाह को तो अमित और डायरेक्ट मोदी जी के हाथ में, डायरेक्ट मोदी जी सबसे बात कर रहे हैं।
करना तो मोटा भाई को ही है, काम तो मोटा ही भाई को करना है। जी।
Nupur Sharma जी की भी वापसी हो गई है कम से कम अब पब्लिक में, अब भारतीय जनता पार्टी में भी संभव तो हो जाए।
हाँ। मैंने पहली चीज यही बोली थी दीदी को कि दीदी प्रणाम, लेकिन न भूले हैं न भूलने देंगे, और मैं आप तमाम हिंदुओं की तरफ से माफी मांगना चाहता हूं कि हम लोग आपको आज भी वो सुरक्षा का भाव नहीं दे सके। तो उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात बोली सर कि पहले उन लोगों को, अभिषेक आपकी तो मैंने वो वायरल देखी थी रैली जो आपने पटना में हमारे समर्थन में निकाली थी। अभिषेक, सबसे पहले उन बच्चों को समझाओ कि मेरे साथ जो खड़ी रही है वो पार्टी ही थी और कोई नहीं, और पार्टी ने मुझे कभी नहीं छोड़ा। कभी-कभी राजनीति में बहुत सारी चीजें करनी पड़ती है। अब आप मान लो कि हमारी जब एंट्री होगी एग्जैक्ट सही टाइम पे होगी, और दिल्ली में तब हमें हिंदू योद्धाओं की आवश्यकता पड़ेगी।
नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में। और आज हम वृहत राजनीतिक चर्चा करेंगे और हमारे साथ हैं Abhishek Tiwari सीधे पटना से। और जो आज के विषय हैं, अभिषेक जी से हम जो बात करेंगे उसमें पटना और बिहार तो है ही, साथ में कर्नाटका भी है और मध्य प्रदेश भी है और कुछ इधर-उधर की बातें भी हैं। तो स्वागत है आपका अभिषेक जी Jaipur Dialogues पर आज की इस चर्चा में।
जी प्रणाम, नमस्कार, जय श्री राम।
तो ये क्या हो रहा है बिहार में? क्या हमारे नीतीश बाबू फिर से एक बार पलटी मारने का प्रयास कर रहे हैं?
अगर जदयू और भाजपा के ऑफिस की माने तो बड़ा जबरदस्त राजनीतिक गलियारे में जो है बहुत जबरदस्त चर्चा है। और इसको मैं आपके दर्शकों को तीन चार एक्टिविटी से एक्सप्लेन करता हूं। परसों जब उपेंद्र कुशवाहा से पूछा गया कि अगर nitish kumar ji एनडीए अलायंस में आएंगे तो आप क्या करेंगे, करें अगर लालू को छोड़ के कोई आता है तो हम तो जान भी देंगे। और वैसे भी nitish kumar जी के लिए अगर उनको खून की भी जरूरत पड़ी तो सबसे पहला आदमी जो होगा जो अपना खून देगा उनको जीवन को बचाने के लिए, वो उपेंद्र कुशवाहा है। मेरी राजनीति लालू के विरोध की है, पहला हिंट। दूसरा, अभी एक nitish kumar जी सेमिनार में थे, इनफैक्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ थे, अशोक चौधरी काफी पीछे खड़े हुए थे क्योंकि उनके चार पांच दिन पहले ललन सिंह और अशोक चौधरी के बीच में तीखी बहस हुई थी।
हम्म।
जो कुछ भी आ, हिंदू विरोध और इन सब की राजनीति चल रही है इंडिया अलायंस में, उसमें जो जदयू का रोल है उसको लेकर के, क्योंकि जदयू इस तरह की पार्टी कभी भी नहीं रही और ये सही बात है, जदयू कभी सनातन विरोध पे नहीं आती, वो मुस्लिम तुष्टिकरण जरूर करती है, लेकिन सनातन को, ब्राह्मण को, रामचरितमानस को उस प्रकार से बोलना, ये जदयू की politics का कभी हिस्सा नहीं रहा। लेकिन चूंकि अब अलायंस में तो उनका इमेज खराब हो रहा है, इसको लेकर के बड़ी लंबी बहस हुई थी, अच्छी खासी। कहते हैं कि nitish kumar और ललन सिंह के बीच वहां से दूरी बढ़ रही है और ये दूरी को इंडिकेट किया था उन्होंने कि ललन सिंह के सामने ही अशोक चौधरी का गर्दन पकड़ के प्यार से, जो कहते हैं ना कि अधिकार पूर्वक, वो सामने लेकर के कि नहीं आप बात करो, आप ये करो, और जिस प्रकार से उसके पास भाव भंगिमा थी, कहा जाता है कि ललन सिंह आवाक रहे कि ये क्या हुआ। इसके बाद उन्होंने ये भी पता है कि जब BJP के साथ थे और तब पलटे थे, तब भी उन्होंने आ, सारा कार्यकारिणी वो भंग कर दिया था। उस वक्त आरसीपी सिंह के कंट्रोल में था, इस वक्त ललन सिंह के कंट्रोल में था। उस समय आरसीपी सिंह से कंट्रोल में लिया वापस nitish kumar ने, इस बार ललन सिंह से कंट्रोल वापस ले लिया है nitish kumar ने। अगर आप सीक्वेंस देखेंगे तो इंडिकेशन जो है वो कुछ इसी प्रकार का। और मैं आपके शो पे था या किस शायद अपने चैनल पे, यानी इन्हीं दो चैनल में से मैंने कहा है ये बात कि ये nitish kumar डील करने में बहुत अच्छे एक्सपर्ट आदमी है। वो कब किसको अपना प्रेम पत्र भेज करके किसको अपना एक्स बना लेंगे और किसको अपना प्रेजेंट बॉयफ्रेंड बना लेंगे, ये तो बनने बनाने वाला भी नहीं जानता। किंतु मुद्दे की बात यह है कि 400 करोड़ रुपए जी ट्वेंटी के बैठक में गए और लेकर के आए नेक्स्ट डे आ गए।
नीतीश जी और मोदी जी में एक सिमिलरिटी है जिस पिच पे जब वो जाते हैं, one election one nation one election की बात वो शुरू से कह, करते रहे हैं और कई मौकों पे दिखता है कि नीतीश जी की politics उधर शिफ्ट होना चाहती है बस, लेकिन एक महत्वाकांक्षा। तो अब प्रधानमंत्री जब बनना ही नहीं है तो क्या बना जाए? एक अच्छा रिटायरमेंट हो, एक आ, आप या मैं, क्या आज से 20 साल बाद मैं क्या सोचूंगा, एक अच्छा रिटायरमेंट, परिवार के साथ समय व्यतीत हो, और अच्छा रिटायरमेंट तो सर एक राज्यपाल का ही पोजीशन दे सकता है।
हम्म।
एक अच्छा रिटायरमेंट होता है वो, जहां पे आपको पावर भी फील होता है, कुर्सियां भी रहती हैं, लोग फाइनली अरे कोई मुख्यमंत्री बन जाए लेकिन शपथ तो आप ही दिलवाएंगे, ठीक है, वो भी एक अच्छा पावरफुल पोजीशन है। It seems के आरसीपी सिंह जो BJP में चले गए हैं वो उनके साथ वापस बातचीत का भी दौर शुरू हो गया है। लेकिन राजद, इनका रोल समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि लालू प्रसाद यादव वो किसी कीमत पे इस बार nitish kumar को नहीं खोना चाहते, क्योंकि उनके परिवार पे बहुत भारी संकट मंडरा रहा है और वो है लैंड फॉर जॉब स्कैम। अगर इस वक्त सत्ता ब्रेक होती है, सत्ता चली जाती है, तो लालू परिवार पूरा का पूरा कुनबा जो है सर वो ध्वस्त हो जाएगा। आप चुनाव में जीत की बात तो बात की है, जीत हार ये सब इससे परे की बात हो जाएगी, परिवार बचेगा कि नहीं वो महत्वपूर्ण हो जाएगा, सब जेल जाने के नंबर पे है। ऐसे में सत्ता का होना अपने आप में बहुत आवश्यक है और लालू यादव इस मौके को समझ रहे हैं, इसलिए वो nitish kumar को वो मर्जी सारा कह रहे हैं कि कोई बात नहीं, दीनदयाल उपाध्याय के फंक्शन में जाना है चले जाओ तेजस्वी, लेकिन मना मत करो किसी चीज के लिए, जो बोले बोले वो दिन है तो दिन बोल दो, रात है तो रात बोलो, अभी मौका ये ठीक नहीं है। सो राजद किसी प्रकार से उनको लूज नहीं करना चाहती। किंतु एक और इंसिडेंट हुआ है, वो जिस प्रकार के मणिपुर को लेकर के बवाल हो रहा था, पटना की राजधानी में हुआ, बढ़ते हुए अपराध, और इस पे तेजस्वी यादव का कंट्रोल नहीं है। वो इसलिए नहीं है क्योंकि वो चाह के भी नहीं कर सकती कि उनकी सत्ता जैसे आती है, बिहार में एक है सेगमेंट जिसकी मानसिकता है कि अब हमारा राज आ गया, हम गुंडई कर सकते हैं, लाइसेंस्ड वाली बात हो जाती है, तो वो कंट्रोल हो नहीं रहा है। और छोटे-छोटे विधायकों को फोन जाना, ये सारी चीजें लॉ एंड ऑर्डर को परेशान करने के लिए वो सब चीजें काफी है। तो nitish kumar को लेकर के जो चर्चा है और बड़े-बड़े पत्रकार कर रहे हैं बिहार के, वो यूं ही नहीं है, उसके रीजन है और एकदम वही सीक्वेंस है जो पहली बार BJP से बाहर गए थे तब भी उन्होंने वही किया था, तब शरद पवार से कंट्रोल अपने हाथ में लिया था, आपको याद होगा। और हाँ सॉरी, शरद यादव से, अब तो दिवंगत हो गए, वो नहीं रहे, शरद यादव जी से, वो मुंह से निकल गया क्योंकि वो जीवित हैं शरद पवार जी।
शरद यादव से,
उस वक्त शरद यादव जी अध्यक्ष हुआ करते थे जदयू के, उनसे वो कंट्रोल अपने हाथ में लिया, वही फिर nitish kumar ही अध्यक्ष। शरद यादव बिल्कुल इस फेवर में नहीं थे कि 2013 में भी अलायंस तोड़ा जाए BJP के साथ, किंतु जब टूट गया तो फिर उनके पास ऑप्शन नहीं रहा और वो अध्यक्ष पद भी नहीं थे, फिर वो जदयू के साथ ही जुड़े रहे। उसके बाद मैंने जैसे बताया कि इसके बाद आरसीपी सिंह वाला प्रकरण हुआ और अब ललन सिंह वाला, तो सिमिलरिटी है। अब ये बात है कि इसमें BJP के सम्राट चौधरी का भी स्टेटमेंट बड़ा है कि पलटने वाली बात पे और अलायंस वाली बात पे अब तक वो मना करते थे, इस बार वो चुप्पी साध गए। पिछले चार दिनों से BJP के बड़े लीडर्स के द्वारा इतना बड़ा कांड हो गया, nitish kumar पे हमला नहीं हो रहा है, ये कुछ अलग इंडिकेट कर रहा है। ऐसे में अब चिराग पासवान को कैसे BJP मैनेज करेगी, ये BJP को बड़ा, क्योंकि चिराग पासवान जी का जिस विरोध में वो चले गए हैं nitish kumar के, अब उनके लिए भी पीछे लौटना मुश्किल है। तो क्या BJP चिराग पासवान, जो कि मोदी जी बार-बार इंडिकेट करते रहते हैं कि वो उनके लिए कितना इंपॉर्टेंट है, उनको कैसे मनाएगी, कैसे सत्ता के रास्ते पे तीनों साथ मिलके चलेंगे, वो देखने वाली बात। और साथ में अब तो उपेंद्र कुशवाहा भी अलग है। जी।
लेकिन साथ में ये भी बात आ रही है कि भाई सम्राट चौधरी और सुशील मोदी कह रहे हैं कि वो तो नाक रगड़ेंगे तब भी हम वापस नहीं लेंगे, तो ये क्या बात है?
नहीं नहीं, वो वो तब तक था जब तक दरभंगा, देखिए मैंने यही कहा था कि जब तक अमित शाह और सम्राट हम्म जब तक अमित शाह और सम्राट चौधरी और सुशील मोदी, ऐसा नहीं है सुशील मोदी ने दो महीने पहले ट्राई किया था, भाषण देते रहते हैं ताकि किसी को भनक ना लगे, पता ना लगे।
ये तो कल का स्टेटमेंट है, ये तो कल का स्टेटमेंट है।
सुशील मोदी ने दो महीने पहले ट्राई मारा था, तब वो उप मुख्यमंत्री बनना चाहते थे, तो उनकी बात तो हम रहने ही न दें, क्योंकि वो उप मुख्यमंत्री से ऊपर सोच नहीं पाते। किंतु ओवरऑल अगर मुझसे कहा जाए कि क्या BJP को ये करना चाहिए, तो मेरा उत्तर होगा ना सर। अब BJP बहुत अच्छे पोजीशन पे लोकसभा को लेकर के है और इनका ठीक-ठाक अलायंस काम कर रहा है। लेकिन वही बात है ना कि nitish kumar में कोई एक विशेष गुण है जो अपने दुश्मन से अचानक मिलते हैं तो फिर से बड़े प्यार से मिलते हैं और फिर उसके बाद सब कुछ भूल के चीजें बदल जाती है। तो क्या इस बार वो डायरेक्टली नरेंद्र मोदी से डील कर रहे हैं और नरेंद्र मोदी जी से डील कर रहे हैं, तब तो फिर किसी के विरोध का और किसी का कोई मतलब ही नहीं रह जाता ना भारतीय जनता पार्टी में।
हम्म, ये विचित्र स्थिति है।
हाँ, बहुत, मतलब बिहार में इस वजह से क्या है ना sir, law and order affected हुआ है, क्योंकि nitish kumar का
और वैसे भी तो मैं ये नहीं समझता हूँ, ये भारतीय जनता पार्टी ये बार-बार इनको जो है इनकी मृत प्राय शरीर में बार-बार प्राणों का संचार क्यों करती है?
क्या पता ये देखिए BJP पहली बार BJP ने सही ढंग का निर्णय लिया था, सम्राट चौधरी जैसा अध्यक्ष बनाया और इन्होंने पिछले दो महीनों में BJP को रिवाइव करने के लिए बिहार में बहुत अच्छे कदम उठाए, युवाओं को जोड़ा, इतना मेहनत कर रहे हैं आप इतना। और आप देखिए चिराग पासवान की पूरी की पूरी पार्टी सत्ता बदलो बदलने को लेकर के एक यात्रा पे है पूरे बिहार में, बहुत जबरदस्त रिस्पांस मिल रहा है बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट को लेकर के। ऐसे में अगर चिराग पासवान nitish kumar की आइडियोलॉजी के खिलाफ जाकर के जागृत कर रहे तो फिर एकदम से पूरा ये करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो देखना पड़ेगा कि ये जो चल रहा है चर्चाओं का दौर और अफवाह, ये कितना सही है कितना गलत है। किंतु जो सीक्वेंस मैंने बताया, अगर हम देखेंगे इवेंट्स जो बदलने के पहले BJP की तरफ से हुए थे और अभी, वो इवेंट्स बड़े सिमिलर लग रहे हैं। जी।
तो आपने सही कहा कि बड़ी विचित्र स्थिति है और जो काम जैसे मैं इसकी सिमिलैरिटी देख रहा हूँ, यदि इसकी तुलना करें तमिलनाडु से, जहाँ पर BJP ने एक बड़ा ही बोल्ड स्टेप लिया और अन्नामलाई को पूरी तरह से एक फ्री हैंड दिया और फ्री हैंड देके चूँकि अन्नामलाई ने समझाया और बात सही भी है कि भाई 2014 में जो गठबंधन बनाया था और उस गठबंधन ने 18 लगभग 19% वोट हासिल किए थे। अब उसी गठबंधन में यदि टीटीवी दिनकरन को और ओपीएस को, वो पनीरसेल्वम को जोड़ देते हैं तो ये लगभग 25% तक पहुंच जाता है और 25% पे वो एक जिसको कह सकते हैं कि एक अंतर डाल सकता है।
जी।
जो द्रविड़ वोट है, चाहे वो डीएमके का हो चाहे एडीएमके का हो, वो कभी BJP को वोट देता नहीं। एडीएमके के साथ जब भी इनका गठबंधन होता है तो एडीएमके को BJP का वोट मिलता है, एडीएमके का डर BJP को वोट नहीं डलवाता है। ये लगातार ये एक रहा है।
बिल्कुल।
और BJP जब जीती थी तो तब जीती थी जब शेष सैंतीस सीटें जयललिता ने जीती थी।
एग्जैक्टली।
तो उन्होंने एक बड़ा ही बोल्ड, मैं कहूँगा, और बोल्ड का मतलब वो जो है वो आगे जाके बहुत ही अच्छा परिणाम देने वाला है। तो ये बोल्डनेस यदि तमिलनाडु में दिख सकती है तो बिहार में क्यों नहीं दिख सकती, जबकि बिहार में सब जानते हैं कि भाई नीतीश बाबू के पास अब कुछ नहीं बचा है।
अब मैं इसको तमिलनाडु से तुलना करूं, कभी-कभी BJP की स्ट्रेटजी मुझे समझ में नहीं आती है।
BJP को कर्नाटक में अलायंस नहीं करना था, अलायंस किया। BJP को एग्जैक्टली तमिलनाडु में अलायंस नहीं करना चाहिए था, उन्होंने वो बोल्ड स्टेप लिया। और अगर टेक्निकली देखें तो पिछले तीन साल से विपक्ष के नाम पे सिर्फ अन्नामलाई ही है जो न्यूज से लेकर के हर जगह रहते हैं और काउंटर करते हैं डीएमके की पॉलिसी को हर मैटर पे, और बड़ा तमिलनाडु में उनको गजब का रिस्पॉन्स मिला अभी जो उनकी यात्रा हुई। मुझे लगा कि जो अन्नामलाई की यात्रा हो रही थी उसी यात्रा के तर्ज पे बिहार में चिराग पासवान की पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राजू या, राजू तिवारी जिस प्रकार से यात्रा कर रहे हैं और बड़ा गजब का रिस्पांस मिला है। कहीं भी, चाहे मुजफ्फरपुर, वो मेरे मेरी टीम के मेंबर्स लगातार साथ में हैं, संपर्क में है, चाहे वो मुजफ्फरपुर का यात्रा रहा हो, दरभंगा का, जहां पे वो फाइट नहीं करती लोजपा, और वहां पे इनको इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है कि नहीं आप लोग सही कर रहे हैं। सो, ऐसे में nitish kumar के साथ किसी डील का कोई तुक नहीं बनता। और आपने दरभंगा रेजोल्यूशन के बाद क्लियर कर लिया था, आप सम्राट चौधरी और अमित शाह जी के लगातार स्टेटमेंट्स देखिए, नहीं मिलेंगे, नहीं मिलेंगे, नहीं मिलेंगे। तो इस प्रकार की चीजें। और आप देखेंगे एक और चीज, प्रधानमंत्री के प्रति nitish kumar जी का पिछले चार दिनों से, पांच दिनों से एकदम से इवन उनकी पार्टी मेंबर पीएम को टारगेट नहीं कर रहे हैं। तो कुछ चीजें चौंका रही हैं, एक डर है मेरे अंदर, जो कि मेरा ये मानना है कि ना करे BJP अभी भी, अगर हम लोगों की सुन ले, Jaipur Dialogues को अगर वो लोग सुनते हैं, तो यही कहूंगा कि आप लोग BJP को रिवाइव कर रहे थे और बहुत अच्छे पोजीशन पे आप उपेंद्र कुशवाहा और इनको मिलाकर के, चिराग पासवान जी को मिलाकर के आप लोग चुनाव लड़िए। आप लोग के अट्ठाईस उनतीस सीट कहीं नहीं जा रहे हैं, आप लोग आराम से निकाल लेंगे और ये काफी होगा लालू यादव और इनको मृत करने के लिए, 2025 में इनके हौसले तोड़ने के लिए। तो ये सारा बकवास काम होना ही नहीं चाहिए, जिसकी जो दिख रही है इंडिकेशंस जो दिख रही है। जी सर।
और इन सब कार्यकलापों का इस इंडी अलायंस पर क्या असर पड़ रहा है?
अब इसके एक अभी हुआ नहीं है, लेकिन अगर हो जाता है तो क्या असर पड़ेगा? एक बार फिर से देखिए, अगर बिहार में मैं ये मानता हूं कि कहीं कोई अलायंस सही मायनों में BJP के खिलाफ लड़ने के पोजीशन में है, तो वर्तमान ये जो अलायंस है nitish kumar, लालू यादव, लेफ्ट और कांग्रेस का। हालांकि लेफ्ट ने बोल दिया है वहां पे केरल में कि ये वायनाड वाला नहीं जीतना चाहिए इस बार, वो भी बहुत एक तमाशा ही है जो हो रहा है वहां पे। वहां के चीफ मिनिस्टर ने राहुल गांधी पे डायरेक्ट हमला बोला है, खैर उस पर नहीं जाएंगे। लेकिन अगर नीतीश माइन,
<laughs> जाएंगे क्यों नहीं, सीपीएम ने कह दिया है कि बंगाल और केरला में हम अकेले लड़ेंगे सारी सीटें।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वो, वो उन्होंने कह दिया है तो,
<laughs> तो, तो, तो फिर वो इंडी अलायंस में है क्यों? उनको दूसरी जगह से सीटें क्यों चाहिए?
क्योंकि उनको बिहार में सीटें चाहिए। नहीं नहीं, उनको बिहार में सीटें चाहिए। अब यही वो पेच है, बिहार में उन्होंने आठ लोकसभा की सीटें मांगी,
अच्छा। हम्म।
nitish kumar को ये सारी चीजें असहज कर रही है। कांग्रेस आठ मांग रही है, वो आठ मांग रहे हैं और इनके सोलह सिटिंग सांसद हैं। तो इनको लग रहा है कि अगर ये डील जो है, अगर हम इसके बजाय हम BJP से कुछ करें कि ठीक है। अब इस पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट बयान है, मैंने आपके शो पे कहा था, मुझे याद है कि जब प्रशांत किशोर ने कहा ना कि चार से अधिक इनके सांसद जदयू के नहीं जीतेंगे, इसके बाद पूरा खेमा हिल सा गया कि क्या इतनी वास्तव में एंटी इनकम्बेंसी और प्रशांत किशोर के बात को हम क्यों सीरियसली ना लें। उन्होंने क्योंकि जिस अंदाज में कहा था कि मैंने जीवन में एक बार भविष्यवाणी की है वो बंगाल को लेकर के, अब दूसरी भविष्यवाणी आज कर रहा हूं बिहार को लेकर के। तो सोलह सांसद जो जीते हुए हैं और अब हो रहा है कि चार से पांच नहीं हो, यानी चार मैक्सिमम जा सकते हैं। इसके बाद जदयू में बहुत बैठकों का दौर शुरू हो गया था और मुझे लग रहा है वही एक जो है मोमेंट था जहां से जदयू ने दूसरा ऑप्शन शुरू किया है कि पहले पार्टी बचाओ, पीएम तो बनना है नहीं, वो तो मोदी बन जाएंगे, तो पार्टी बचाओ। अब पार्टी बचाओ पे उनका ये समझौता होगा कि मान लो जदयू को दस भी लोकसभा सीट मिल जाती है तो मोदी लहर में और मोदी जी के नाम पे दस के दस सांसद हो जाएंगे, यानी चार से अधिक छह सात जो भी एक्स्ट्रा मिलेगा वो बोनस हो जाता है हमारा। तो उस पोजीशन को लेकर के जो कुछ चल रहा है बिहार में एकदम कुछ असहज सा है, क्योंकि आ, राजद का नेता कुछ ज्यादा बोल नहीं रहा है। जदयू के नेता से अगर आप पूछिएगा लोअर लेवल को, वो कहते हैं कि हमें तो मोदी जी के साथ मिलना चाहिए, हमें तो इस गठबंधन में कुछ वैल्यू नहीं मिलता, हमें इस पीएम बनने की कोई बात नहीं। कोई एकदम कट्टर ही होगा nitish kumar का जो इस प्रकार की बातें कर लेता है कि नहीं नहीं ये अलायंस भी अच्छी खासी सीटें जीत सकती है, वरना उनको भी पता है जो लोअर लेवल के नेता है, क्योंकि वो ग्राउंड से एक्चुअली कनेक्टेड होते हैं, उन्हें पता है कि जदयू हार रही है और बहुत बुरी तरह से इस अलायंस में हार रही है। यही वो एक चीज है जो nitish kumar को शायद लगातार परेशान कर रही है और उसी का कुछ अब अल्टरनेट का आ, देखा जा रहा है। वैसे मैंने एक और बात कही थी कि nitish kumar इस वक्त क्या 40 लोकसभा सीट पे अपने लोगों को खड़ा कर सकते हैं कि एक डील हो जाए किसी प्रकार का तो कर सकते हैं क्या? उसके पोजीशन पे भी वो हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो अकेले लड़ेंगे, क्योंकि उनके अंदर वो हिम्मत। तो राजद और वो इसी वजह से परेशान है क्योंकि पिछली बार भी सीट शेयरिंग वाली बात हुई नहीं थी राजद के साथ। अब वो चाहते हैं या तो पहले क्लियर हो जाए यहाँ पे, या हम विक्रम बेताल फिल्म था ना सर कि मैं तो चला, तो फिर वो वाली बात है।
<laughs> अब दूसरे स्थानों पर भी राजनीति जो है वो परवान चढ़ रही है।
हम्म।
दर्शकों से अनुरोध है कि कृपया आप हमें Subscribe कर लें, Subscribe करने के साथ बेल आइकॉन भी अवश्य दबा लें और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। याद रखें तीन, चार और पाँच नवंबर जो राष्ट्रवादियों का महाकुंभ हो रहा है, The Jaipur Dialogues 2023, उसमें आप सभी अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, हमें आर्थिक सहायता कर सकते हैं क्राउड फंडिंग के साथ, और सेशन स्पॉन्सरशिप भी ओपन है। जो लोग सेशन स्पॉन्सर करना चाहते हैं वो सेशंस भी स्पॉन्सर कर सकते हैं। इन तीनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में नीचे दिए हुए हैं। हमारे अभिषेक जी तो वहाँ रहेंगे भी, उसके अतिरिक्त भी आप यहाँ जिनको देखते हैं बहुत सारे लोग उसमें से भी रहेंगे। विक्रम संपत जी आएंगे, आनंद रंगनाथन जी आएंगे, लेफ्टिनेंट जनरल शंकर आएंगे, लेफ्टिनेंट जनरल अता हसनैन आएंगे, आनंद रंगनाथन भी होंगे, और बहुत सारे और आपके जो हैं जाने पहचाने राष्ट्रवादी लेखक वहाँ पर, लेखक और वक्ता वहाँ आपको मिलेंगे। सुधांशु त्रिवेदी जी होंगे, साध्वी ऋतंभरा जी ने भी कंफर्म किया है। तो आप सब लोग उसमें आमंत्रित हैं, वर्चुअली या फिजिकली।
ओहो। मैं मेरा एक प्रश्न है सर, मेरा एक प्रश्न है सर, ये जो जयपुर डायलॉग समिट हो रहा है, इसका टैगलाइन किसने सोचा था?
जी।
क्योंकि बड़ा निर्णायक मोड़ पे भारत है और ये टैगलाइन इस बार का सोचना, पिछली बार तो चलिए अमृत काल हुआ, इस बार का टैगलाइन और ज्यादा इंटरेस्टिंग हो गया सर।
तो मुझे कदम कदम पर चौराहे मिलते हैं, बाहें फैलाए। ये किसकी टैगलाइन?
अब मूड समझ में नहीं आता।
अरे भाई, ये जो गजानन माधव मुक्तिबोध जी की कविता है, उसको पढ़ा कीजिए कभी कभी, थोड़ा बहुत लिटरेचर में भी जो है आनंद लिया कीजिए, हिंदी साहित्य।
अच्छा,
तो ये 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 चौराहा है, इस चौराहे पे कहाँ जाएंगे, किस रास्ते पे जाएंगे, ये तय करना है सभी को।
हम्म, ठीक है, पता करते हैं जयपुर डायलॉग समिट में जाके।
जी। तो अब चलते हैं मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में साहब बड़ी ही रोचक स्थिति हो गई है। सात सांसद, जिसमें से तीन वर्तमान केंद्रीय मंत्री हैं, उनको उतार दिया गया है और अभी से लिस्ट जारी कर दी गई है। ये क्या हो रहा है?
मतलब जो कर्नाटक की गलतियां थी उसके बजाय इस बार जो है ना गलतियों को सुधार करके टाइम दे करके जीतने को कहा गया है कि तुमको जीतना पड़ेगा, तुमको जिम्मेदारी दे रहे हैं। एक्चुअली नरेंद्र मोदी जी को लास्ट टाइम जब आरएसएस की फीडबैक गई तो उन्होंने कहा कि जीत सकते हैं लेकिन हमें कुछ कुछ ये ये इनिशिएटिव लेने होंगे। उसमें सबसे पहला नाम आपको बताऊं सर, कैलाश विजयवर्गीय जो महासचिव जी हैं, उनका नाम था कि इनको चुनाव लड़वाया जाए। <laughs> ये बात मैंने अपने चैनल पे भी कहा था कि इस बार कैलाश विजयवर्गीय जी को फेस करना पड़ेगा कुछ हीट जो बंगाल को गल, जो है ना गलतियां हुई है, तो उनको पार्टी से वहां नहीं जा सकते, तो उनको कहा गया कि बहुत हो गया, आपने यहाँ वहां संभाल लिया, अब आप हीट फेस कीजिए, चुनाव जीतिए और आइए, उसके बाद देखते हैं। कहा तो ये जा रहा है कि चंबल से इस बार महाराज जी को भी टिकट मिलने वाला है।
और बड़ी कंफर्म न्यूज है वो भी। अगले चरण में जब नाम उनका होगा तो लोग चौंक जाएंगे, क्योंकि फीडबैक में सबसे पहले ये कहा गया कि चंबल पे विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है और हमारे पास जो सबसे अच्छा ऑप्शन हो सकता है तो मंत्री जी हो सकते हैं, युवराज कहिए, महाराज कहिए, सिंधिया जी हो सकते हैं। इसके अलावा जो सांसद,
नहीं, इसमें तो, ए, इसमें तो मामा जी को भी मैसेज छुपा हुआ है।
हाँ, ये, ये जो मैसेजेस है ना, क्योंकि मोदी जी ने पूछा कि ठीक है लेकिन इतनी इनकम, एंटी इनकम्बेंसी क्यों है, तो खुल के बता देता हूं लोगों, आरएसएस ने बताया कि सर मामा तो ठीक है लेकिन मामी वाला जो हिसाब किताब है वो ठीक नहीं जा रहा, और ये करप्शन की लड़ाई जो है उस हिसाब से चलेगा तो फिर कुछ बदलना होगा। तो न, अभी इसी वजह से अगर आप देखेंगे तो BJP कुछ अनाउंस नहीं कर रही है। कल प्रधानमंत्री जी की रैली थी और मैं I was sitting with Shehzad Poonawalla, हम लोग साथ में बैठ करके वो देख रहे थे और पॉइंट्स नोट कर रहे थे कि क्या-क्या पॉइंट्स हो रहे हैं। सो, जो मोमेंट पे जब उन्होंने कहा ना कि किसी भी कीमत पे मध्य प्रदेश के हालात नहीं बदलने चाहिए, 20 साल की मेहनत है, तो दिखा मुझे कि कितने डेस्परेट हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कि कुछ भी हो जाए मध्य प्रदेश अपने हाथ से नहीं जाना जाए। कहते हैं कि अमित शाह जी को कहा गया है कि डायरेक्टली आप कमान लीजिए, जेपी नड्डा जी जो कर रहे हैं उनको करने दीजिए, लेकिन आप पर्सनली मध्य प्रदेश पे इन्वॉल्व हो जाइए। At any how at any cost Madhya Pradesh अपने हाथ में आना चाहिए, वो ठीक ठाक मार्जिन से, ऐसा नहीं कि किसी क्लोज मार्जिन में जीते। तो उसको लेकर के अमित शाह जी लगातार अभी बैठकों का दौर शुरू कर चुके हैं। मुझे लग रहा है थर्ड लिस्ट भी चुनाव आयोग के अनाउंसमेंट के पहले ही ना आ जाए तो सरप्राइज मत होइएगा। और ये चीज जो है मुझे भी चौंका रही थी कि इतनी जल्दी BJP मध्य प्रदेश को लेकर के क्यों है, लेकिन अब समझ में आ रहा है कि वो ये चाहती है कि इंडी अलायंस को ये मौका ना मिले कि देखो हमारा अलायंस बना, हम कितने प्रभावशाली हैं। दूसरा, वो इंडी अलायंस को एक मैसेज देना चाहती है कि तुम हिंदुत्व को लेकर के जब बात करोगे ना और ऐसे सनातन पे अटैक करोगे तो जो रिजल्ट आएगा वो बहुत डेंजरस आएगा। एक साइकोलॉजिकल गेम तो ये पूरा एमपी जो है अब नरेंद्र मोदी जी के लिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया कि उन, उनकी जिद वाली बात होगी कि इसको जीतना ही जीतना है। इस वजह से आपको ये सारी चीजें चौंका रही है। जी।
जी। तो नरेंद्र सिंह तोमर तो एक समय कहे जाते थे कि मुख्यमंत्री के रूप में मामा जी को रिप्लेस करेंगे।
जी।
अब उनको टिकट दे दिया गया है।
हाँ, इसका इसका कारण बताता हूँ आपको सर। सीजीएल एग्जाम के क्वेश्चन पेपर के लीक्स के याद होंगे, और स्टूडेंट्स ने जो लगाया था ना नरेंद्र तोमर जी पे, जब सीजीएल पेपर खास करके 2020-21 वाला जो पेपर था जिसमें व्हाट्सएप पे क्वेश्चंस कुछ लोगों को मिल गए थे और उसका स्क्रीनशॉट, बड़ा बवाल हुआ था उस पेपर को लेकर के। इनफैक्ट 2018-19 में भी ये हुआ था। तब से नरेंद्र तोमर पे हीट तो था, लेकिन चूंकि चुनाव निकल गया था 2018 का एमपी और वो फेस करना था नरेंद्र तोमर को, तो अब कहा गया कि भैया समय आ गया है, अब बहुत लोग मोदी जी के नाम पे सिर्फ मंत्री बन के नहीं रहेंगे, जाइए चुनाव जिताइए। चुनाव जिताए तब तो ठीक, चुनाव सिर्फ जिताना नहीं है, खुद भी जीतना है, तब तो ठीक, नहीं जीते तो इस बार कोप भाजन का शिकार बहुत लोग बनने वाले हैं मध्य प्रदेश को लेकर के। यही चीज याद होगा सर, हम जब डिस्कस कर रहे थे हिमाचल को लेकर के, एक हिमाचल का इसलिए मैंने संदर्भ लिया क्योंकि हिमाचल में एकदम से इन्होंने टिकट अनाउंस की और फिर जो एंटी इनकम्बेंसी जन्मी, उसको जो भाजपा के अंदर जो भाजपा के कोर सपोर्टर थे उनको मनाने के लिए आपके पास समय ही नहीं था। अभी समय है, जो नाराज है जैसा भी है उनको समझाने का समय है कि आपको यहां यहां कंपनसेट कर दिया जाएगा। और इसी वजह से BJP जो है वो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड मूव करने लगी है एमपी को लेकर के। दूसरा, वो कमलनाथ का जो अप्रोच लाइन है उससे वो नरेंद्र मोदी जी ने जब आरएसएस का वो फीडबैक जो गया था कि कमलनाथ का अप्रोच लाइन हिंदुत्व को लेकर के वो आपको संकट में डाल रहा है, क्योंकि वो लगातार संतों से मिल रहे हैं, बागेश्वर धाम भी चले गए, अब जिस प्रकार से बुलाया गया धीरेन्द्र शास्त्री जी को, इनफैक्ट जब सनातन विरोधी बयान आया तो उन्होंने कह दिया कि उदयनिधि स्टालिन के बयान को तो मैं मानता ही नहीं क्योंकि मैं बहुत बड़ा सनातनी हूं, और अगले ही दिन साधु संतों को बुला के जबरदस्त पूजा अर्चना करवाई क्योंकि मेरा मेहनत पानी में व्यर्थ नहीं जाना चाहिए। तो वो अप्रोच लाइन जो है ना, नरेंद्र मोदी को फीडबैक मिला तो बोला कि भाई ये तो ठीक नहीं है, अगर गलती हो तो मंच से उठा लेना चाहिए। इसी वजह से पहले उठाया था और कल फिर उठा लिया। जी।
जी, तो मंच से तो कल उठा दिया, वो बात सही है आपकी। और राजस्थान में हमारे वसुंधरा जी को कल मंच से बोलने नहीं दिया गया।
<laughs> ये तो आपके एक्सपेक्टेड लाइन पे था। मुझे याद है कि हम लोग पॉडकास्ट पॉडकास्ट के लिए जब मिले थे तो आपने एग्जैक्टली कहा था कि चीजें राजस्थान में भी बदल रही हैं।
<laughs>
और मेरा एक काउंटर क्वेश्चन इस पर आपसे है सर।
प्रयास तो 2019 के लोकसभा में भी सीटें घटाने का हुआ था इस तरफ से, हो नहीं पाया।
बिल्कुल हुआ था, बिल्कुल हुआ था।
तो क्या BJP को इस बात का एहसास हो गया कि वसुंधरा राजे के बिना हम न केवल चु-, हो सकता है 2013 का रिजल्ट रिपीट ना हो, BJP 130-35 पे रह जाए, लेकिन सत्ता में आ जाएंगे और उसके बाद इनसे मुक्ति पाने का अब सही समय है।
देखिए जी, संदेश तो उसी समय मिल गया था जब लोगों ने ये नारा लगा दिया था कि मोदी तुझसे बैर नहीं और रानी तेरी खैर नहीं।
हम्म।
तो ये स्पष्ट था कि नाराजगी जो है वो रानी से है और ये जनता ने दिखा दिया। आपको यानी BJP को हराया पहले 2018 में और 2019 में 25 की 25 सीटें एनडीए को दी।
हम्म। एग्जैक्टली।
तो ये तो सिद्ध हो चुका है। इसीलिए राजस्थान की कमान आपको पता है डायरेक्ट किसके हाथ में है?
मोटा, मोटा भाई।
ना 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 ना, राजस्थान की चुनाव की कमान श्री नरेंद्र मोदी के हाथ में है।
एक ही बात हुई सर, एक ही, मैं, मैंने वही कहा कि जैसे मोदी जी ने वहां पिक किया तो वहां भी ये भी पिक किया।
नहीं, अ, अ, अमित शाह को तो अमित
करना तो मोटा भाई को ही है, काम तो मोटा ही भाई को करना है।
<laughs> और डायरेक्ट मोदी जी के हाथ में, डायरेक्ट मोदी जी सबसे बात कर रहे हैं।
जी जी।
तो यहाँ का मामला बिल्कुल अलग लेवल पे है, क्योंकि अब तो देखिए राहुल गांधी ने स्वयं कह दिया कि भाई मामला करीबी है, तो आप समझ सकते हैं <laughs> बेचारे गहलोत जी सफाई देते घूम रहे हैं सब जगह कि अरे भाई उन्होंने तो, हमने इसको चुनौती की तरह लिया है जो भी कहा है, और हम जीत कर दिखाएंगे।
हम्म। हाँ।
<laughs> जब उन्होंने कह दिया कि हम छत्तीसगढ़ एमपी जीतेंगे, राजस्थान में मामला करीबी है।
लेकिन एक चीज और मैंने देखी है सर, एक चीज और इस तीनों चुनाव में दिख रहा है सर, ये तीनों चुनाव में, छत्तीसगढ़ में भी, हिमाचल और कर्नाटक के हार के बाद अगर आपको जेपी नड्डा जी को फुल टाइम जब इन्होंने अध्यक्ष बना दिया था, एकदम से जेपी नड्डा जी से चीजें छीन करके कहा गया कि आप झारखंड देख लो, आप बंगाल में भी कनेक्टेड रहते हो, आप बंगाल चले जाओ, जबकि बंगाल में 2024 का चुनाव है और मुझे लगता है 2024 के चुनाव के समय भी वो जिम्मेदारी फिर अमित शाह जी को आएगी। तो अध्यक्ष महोदय ही साइडलाइन हो रहा है, ये क्या चल रहा है BJP में?
अध्यक्ष महोदय जब अपना स्टेट नहीं जिता पाए तो उनकी विश्वसनीयता कितनी रह जाएगी? तो संगठन महामंत्री महोदय जब अपना ही स्टेट नहीं जिता पाए तो उनकी विश्वसनीयता कितनी रह जाएगी?
हम्म।
ये मेरा प्रश्न है।
नहीं, मैं, मैं इस, इस बात का उत्तर देता हूं, विश्वसनीयता तो समाप्त हुई थी,
और जो भी विश्लेषण आ रहे हैं उसमें ये बताया जा रहा है कि संगठन महामंत्री जी चूंकि स्वयं उसी प्रदेश से थे तो उनकी बात को काफी
वेट दिया गया था,
तरजीह दी गई, काफी उसको जो है वेट दिया गया और उसका जो परिणाम था वो सबने देखा।
हम्म, वो सबसे बड़ी बात जो है कार्यकर्ताओं,
क्योंकि हर संगठन महामंत्री जो आजकल बनता है भाजपा में, उसकी एक बड़ी समस्या है, वो अपने आप में भविष्य का नरेंद्र मोदी अपने आप को देखने लगता है।
ये एक भारी समस्या है।
नहीं, इसका इसका मैं उत्तर बड़ा बढ़िया देता हूँ।
अ, और जी।
क्या हुआ था कि अमित शाह जी जो थे वो उनका स्टैंडर्ड जो उन्होंने सेट किया ना, आ, मुझे याद है त्रिपुरा इलेक्शन में हमारी बात हो रही थी एक लड़के से, तो उन्होंने कहा कि आ, अमित शाह जी की बात और है, वो हमें नाम से बुलाते थे, चाहे वो एक पन्ना प्रमुख ही क्यों ना हो। और जेपी नड्डा जी नाम छोड़िए, पन्ना प्रमुख का छोड़ दीजिए, बड़े पदाधिकारी तक का नाम नहीं जानते। तो वो कनेक्शन जो है टूट गया है जो हमारा होता था। अब वो हाई स्टैंडर्ड का जो उन्होंने बार सेट किया, शायद मुझे लगता है कि जेपी नड्डा जी उतनी मेहनत कर ही नहीं सकते जो अमित शाह जी ने किया था। जैसे मैंने आपको बक्सर वाला एक बताया था कि बक्सर के एक गोदाम में मीटिंग हो गई रात के 12 बजे के कैसे जीतना है, वो उस वक्त अश्विनी चौबे जी की सीट थोड़ी सी मुश्किल में हो रही थी, तो रात के 12 बजे मीटिंग हुई, मीटिंग 4 बजे तक चली। तो लोगों ने कहा कि चलिए अब होटल जाने का टाइम है। बोले होटल कहाँ, 6 बजे तो मैं वापस मुझे दिल्ली लौटना है हेलीकॉप्टर से, तो यही 2 घंटे हम सो जाते हैं। और आप विश्वास कीजिए सर, बिना बेड के बिना किसी के अमित शाह जी वहां पे लेट गए गोदाम के अंदर उतनी गर्मी में, और 2 घंटे उन्होंने नींद पूरी की और वो चले गए उसके। तो वो जेपी नड्डा जी से हो नहीं रहा है, तो शायद इसी वजह से नरेंद्र मोदी जी ने अपने विश्वसनीय, सबसे विश्वसनीय आदमी को लगाया कि भले कुछ भी हो जाए चुनाव नहीं हारना है, ये दोनों इंपॉर्टेंट चुनाव हो गया।
अब आइए चलते हैं, थोड़ा चर्चा कर लेते हैं कर्नाटका की, क्योंकि कर्नाटका में जेडीएस और भाजपा का गठबंधन हो गया है।
हम्म।
अब इससे भाजपा को कितना लाभ होगा, क्योंकि 26 तो 25 प्लस 1 तो वो पहले ही जीते हुए थे, तो अब क्या 28 की 28 जीत जाएंगे?
हाँ, नहीं जीतेंगे, 28 के 28 नहीं जीतेंगे। किंतु मेरा मानना है सत्ता में होने के बावजूद अभी भी अगर जेडीएस और बीजेपी साथ लड़ती है तो 23-24 अवश्य वो जीत लेंगे। मुझे कुछ खास इसलिए फायदा नहीं यार क्योंकि बीजेपी जो इस वक्त वहां की टीम है ना, बड़ी कमजोर हो गई है और कोर वोटर उनसे नाराज हो गया, ये ठीक बात नहीं लग रहा है। और इसको कंपनसेट सिर्फ वोकालिगा वोट अगर उस तरफ आ जाता है तो उससे नहीं होगा, उनको लिंगायत को वापस बुलाना होगा अपनी तरफ, हिंदुत्व के पिच को लेकर के बातें करनी होगी। आप ये देखिए ना कि प्रियंक खड़गे ने जब ये बातें कही, कर्नाटक का कौन सा टॉप मोस्ट लीडर खड़ा हुआ और प्रियंक खड़गे को उत्तर दिया? तेजस्वी सूर्या जी सांसद है, बीजेपी युवा मोर्चा के अध्यक्ष हैं, क्या बयान है उनका?
अगर आप पद पाने के बाद वास्तव में इतने बड़े हो जाते हैं कि आप अपने राज्य को भूल जाएं और राज्य में हो रही चीजों को, तो मुझे लगता है कि ये शायद एक मजबूरी का अलायंस है जहां उन्हें था कि इसको अब वापस लाना पड़ेगा। लेकिन कांग्रेस की तरह जो है वो भी ठीक नहीं है। कांग्रेस स्वतः लिंगायतों को वापस BJP की तरफ भेज रही थी, तो BJP को बहुत चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। जितनी बार सनातन को गाली देते, जितनी बार प्रियंक खड़गे जिस प्रकार से डीजे गणेश पूजा, मूर्ति पूजा और विसर्जन में जिस प्रकार जिस प्रकार के नियम लगाए गए और उनका वो समर्थन करते हुए नजर आए, तो जितनी बार वो वो एक और राहुल गांधी मैं बता दूं प्रियंक खड़गे, तो इस प्रकार की जितनी बार वो बयानबाजी करेंगे ना, BJP के लिए रास्ते आसान हो जाएंगे। तो उनको बोलने देना चाहिए, बोलते रहने देना चाहिए। ये जो है BJP को इस स्ट्रेटजी पे जाना था। मुझे मेरा ये मानना है कि जेडीएस के साथ लॉन्ग टर्म में BJP के लिए बिल्कुल बेनिफिट नहीं है। वो खालेगा वैसे भी 25% आपकी तरफ आ गया है। इस में भी देखें तो इनफैक्ट इस बार ज्यादा बेटर उन, उनकी वोटिंग रही है। तो ठीक है, हाँ जेडीएस। अब दूसरी बात क्या है कि एक मंड्या की सीट थी, वो भी BJP में अब वो आ गए हैं सुमलता जी, तो कोई लॉजिक नहीं बनता था। लेकिन ठीक है, लगा होगा अध्यक्ष महोदय को कि अभी कर्नाटक पे भी डांट बहुत पड़ी है तो अब वापस सुधारा जाए। लेकिन मुझे लगता है कि ये एक और लॉन्ग टर्म के लिए BJP ब्लंडर ही कर रही है।
हाँ, ब्लंडर तो कर रही है या नहीं कर रही है, मुझे लगता है कि <clears throat> वैसे भी ये जो पार्टी है जेडीएस, वो बहुत लंबी चलेगी नहीं। ये देवगौड़ा जी के साथ ही इसका भी समापन होना है, तो हो सकता है इनका विचार ये हो कि भाई ये पूरा का पूरा जो वोक्कलिगा ग्रुप है इसको हम समाहित कर लें। लेकिन आपकी बात ये भी सही है कि लिंगायतों के ऊपर कोई विशेष इनका अभी तक को नहीं हुआ है।
नहीं बिल्कुल,
वो तब तक नहीं होगा मेरे विचार से कि ये हमेशा अंडर एस्टिमेट करके चले हैं येदियुरप्पा जी के होल्ड को।
देखिए दो बातें हैं ना जी।
और उस उसके लिए उसके लिए मुझे लगता है कि भाजपा के अंदरूनी राजनीति ही उसके लिए उत्तरदायी है। पहले भी यही हुआ था, सुषमा स्वराज जी, रेड्डी ब्रदर्स एक तरफ हो गए थे, येदियुरप्पा जी को डाउन करने का प्रयास हुआ था।
हाँ वो हम्म,
इस बार फिर येदियुरप्पा जी को डाउन करने का प्रयास हुआ। और इनको मानना पड़ेगा कि भाई येदियुरप्पा ही लिंगायत वोट को अभी भी, आज भी, जिस किसी भी स्थिति में वो हैं, वृद्ध हैं या नहीं हैं, वो ही कर सकते हैं।
मुझे मुझे लगता है नहीं, मेरा ये मानना है कि अगर मोदी जी पे लागू नहीं हो रहा है वो वो एज बैरियर, तो उन पे भी लागू नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो हमने देखा है कि येदियुरप्पा जी को किस प्रकार कितना वो लिंगायत प्यार करते हैं। आवश्यकता क्या है सर? उसकी आवश्यकता नहीं है, तो बेहतर है कि कमान वापस दिया जाए। देखिए, दुनिया में कोई विपक्ष में रह करके कुछ बदल नहीं पाया। अगर आपको वास्तव में कुछ बदलना है तो पहले सत्ता में आइए, फिर उसके बाद एक्सपेरिमेंट कीजिए। आप पहले एक्सपेरिमेंट करेंगे तो सत्ता में नहीं आएंगे, फिर उसके बाद कोई लॉजिक नहीं बनता। लेकिन ठीक है, यदि जेडीएस के साथ अलायंस होने का एक तो फायदा है कि अब वोकालिगा वोट जो है वो वापस शिफ्ट इधर एक लार्ज नंबर पे हो जाएगा इस अलायंस की तरफ, तो कांग्रेस के लिए भी एक थ्रेट तो है जी। और दूसरी बात ये नहीं भूलना चाहिए, शिव कुमार जी को डाउन करा दिया गया तो वो एंगर BJP अपनी तरफ वापस ले सकती है अपने फेवर में।
और इस समय कावेरी के का आंदोलन आरंभ हो गया है, कावेरी के जल वितरण का जो समय समय पर होता रहता है।
जी।
इस बार कर्नाटका में, विशेषकर साउथ कर्नाटका में अच्छी बारिश नहीं हुई है, उसके कारण कावेरी का जल स्तर पूरा नहीं है और इसलिए इस समय वहाँ पर आंदोलन चल रहा है। आज जब हम आप और बात कर रहे हैं उस समय वहाँ पर BJP, जेडीएस और आम आदमी पार्टी तीनों जो हैं वो आंदोलन कर रही हैं मिलके।
आ, यही राजनीति का एक क्रूर चेहरा है कि आप इंडी अलायंस बनाएं या टुकड़े टुकड़े गैंग जोड़ लें, लेकिन वास्तव में तो आपकी महत्वाकांक्षाएं जो है समाप्त होती नहीं है। अब देखिए, कावेरी जल विवाद कर्नाटक के साथ, तमिलनाडु के साथ होना ही है, क्योंकि तमिलनाडु को पानी चाहिए। और श्रीरंगपट्टनम में मैं वहां पे गया हूं जहां पे वो बड़ा डैम है मैसूरू में। तो मेरा ये मानना है कि कावेरी वाटर का पहले जो कम से कम मिलना चाहिए किसानों को, वो तो कर्नाटका के लोगों की जायज मांग है। अब ऐसा दुनिया में कहीं नहीं होता कि आपका खेत सूखा पड़ जाए और कहो कि नहीं पड़ोसी पहले सींच ले, ऐसे होता नहीं है और ये विवाद रहेगा। दूसरी बात, डीएमके जो है उनका एरोगेंस इसको लेकर के ऐसे है कि मतलब वो हमारा अधिकार क्षेत्र बन जाता है, तो ये भी ठीक बात नहीं है। तो इसको बैठ के सॉल्यू इसका सॉल्यूशन निकाल सकती थी। और अभी तो आप डीएमके के साथ अलायंस में भाई, आपकी तो सरकार चल रही है, तो कर्नाटक के किसानों को पानी तो मिलना ही चाहिए, ये तो उनका अधिकार है। लेकिन कमाल की बात है, BJP जेडीएस तो इस मुद्दे को उठा रही है, इंपॉर्टेंट था उनके लिए। आम आदमी पार्टी क्यों उठा रही है, ये प्रश्न का उत्तर तो दर्शक कमेंट बॉक्स में देंगे कि भाई अरविंद केजरीवाल आखिर करना क्या चाहते हैं। मध्य प्रदेश में अपने कैंडिडेट पहले अनाउंस किए, छत्तीसगढ़ में कहा जा रहा है कि जैसा विश्लेषण हो रहा है वैसा कुछ हो, आ, हो सकता है, अगर 2-3% का इधर उधर हो गया तो पूरा छत्तीसगढ़ का गेम बदल जाएगा। वहां भी आपने अनाउंस कर दिया और राजस्थान में तो आपने कह दिया है कि भाई गहलोत सरकार ने हम पे अटैक करवा दिया, एनएसयूआई के लड़कों को भेज करके मेरे और भगवंत मान के काफिले पे अटैक करवा दिया। अब यहां तक जा रहे हैं, तो ये कैसे चलेगा सर कि मतलब आप कर्नाटक में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के विरोध में इस हद तक जाएंगे, ऊपर से पंजाब में, दिल्ली में उनको लोकसभा की सीटें नहीं देंगे और कहेंगे इंडिया अलायंस जिंदाबाद। ऐसा होता नहीं है। इसी वजह से इस अलायंस को BJP ने बहुत अलग ढंग से ट्रीट करने का फैसला किया है कि इनको ब्रेक कर देंगे इलेक्शन के पहले ही और उसके बाद कहानी समाप्त। जी
जी, तो आम आदमी पार्टी पंजाब में सीट भी नहीं दे रही सुना।
हाँ, वो उन्होंने तो कह दिया कि भाई पंजाब में तो आपका कोई कुछ है ही नहीं, पंजाब में तो जो है हम ही हम हैं, हमारे पास इतने विधायक हैं, हम पंजाब में आपको सीटें कैसे दे सकते हैं। पंजाब छोड़िए सर, तीसरे नंबर की पार्टी रही है दिल्ली में आम आदमी पार्टी, वो कह रही है कि दिल्ली में भी हम एक सीट नहीं छोड़ेंगे।
हम्म, हम्म।
हर बार थोड़ी ना होगा कि हम हार जाएंगे, हमें तिरसठ सीटें मिली हैं, आपके पास कोई विधायक नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि पंजाब में या जो दिल्ली में आम आदमी का क्लेम है एकदम अलग ढंग से है। भाई वो क्लेम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनके पास वोट शेयर है, लेकिन अब तो दिल्ली का वोटर ही इस प्रकार से वोट कर रहा है कि स्टेट में कह दे रहा है। उसमें बिहारी बहुत बड़ा कम्युनिटी है जिसका समझ में मुझे नहीं आता कि वो क्या चाहता है। लोकसभा में मोदी में हो जाता है और विधानसभा में केजरीवाल में हो जाता है, तो पूरा का पूरा रिजल्ट बदल जा रहा है। और इस बार उस पर से रूमर ये कि दिल्ली में BJP बड़े बड़े सांसदों के टिकट काट रही है, बांसुरी स्वराज जी की एंट्री होने जा रही है। तो ये सब तमाम चीजें हैं जिसपे केजरीवाल को भी देखना है और कांग्रेस को भी देखना है। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की लड़ाई लंबी जाने वाली है पंजाब और दिल्ली में सर, बहुत लंबी जाएगी।
और Nupur Sharma जी की भी वापसी हो गई है कम से कम अब पब्लिक में, अब भारतीय जनता पार्टी में भी संभव तो हो जाए।
मैंने पहली चीज यही बोली थी दीदी को कि दीदी प्रणाम, लेकिन न भूले हैं न भूलने देंगे, और मैं आप तमाम हिंदुओं की तरफ से माफी मांगना चाहता हूं कि हम लोग आपको आज भी वो सुरक्षा का भाव नहीं दे सके। तो उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात बोली सर कि पहले उन लोगों को, अभिषेक आपकी तो मैंने वो वायरल देखी थी रैली जो आपने पटना में हमारे समर्थन में निकाली थी। अभिषेक, सबसे पहले उन बच्चों को समझाओ कि मेरे साथ जो खड़ी रही है वो पार्टी ही थी और कोई नहीं, और पार्टी ने मुझे कभी नहीं छोड़ा। कभी-कभी राजनीति में बहुत सारी चीजें करनी पड़ती है। अब आप मान लो कि हमारी जब एंट्री होगी एग्जैक्ट सही टाइम पे होगी और दिल्ली में तब हमें हिंदू योद्धाओं की आवश्यकता पड़ेगी।
और मैंने बाकी इमोशनल तो थे ही जब मीटिंग हुई थी, तो बाकी चीजें तो ये ठीक है पब्लिक लाइफ में आई। विवेक अग्निहोत्री जी का बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन Nupur Sharma जी पे जो 6-8 महीने गुजरे उसका इफेक्ट जो है वो साफ चेहरे पे दिख रहा है। लेकिन ये चीज कांग्रेस को बड़ी परेशान करेगी सर दिल्ली में भी, और आम आदमी पार्टी अगर, जो मैं समझ पा रहा हूं, अगर 2025 में वो दिल्ली विधानसभा में एंट्री लेने जा रही है, तब तो बहुत बहुत परेशानी की बात है आम आदमी पार्टी के लिए।
जी, तो आइए इसी बात पर यहीं पर आज की चर्चा को विराम देते हैं। सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
जय श्री राम।